एक matrix ए जिसका साइज टू बाई टू है, दे रखा है वन आयोटा आयोटा वन। इस matrix का अगर मैं ए स्टार निकालता हूँ यानी कि कॉन्जुगेट ट्रांसपोज, तो वो क्या होगा, one minus iota minus iota one. आपने देखा ए और ए स्टार सेम नहीं है, ऑप्शन सी डिस्कार्ड हो जाता है। अगर मैं ए स्क्वायर करता हूँ यानी कि इसको इसी के साथ मल्टीप्लाई करा देता हूँ वन आयोटा आयोटा वन, तो मुझे क्या मिलता है, वन को वन से कराऊंगा आयोटा स्क्वायर, तो मैं इसको मल्टीप्लाई कराता हूँ तो मुझे क्या मिलता है, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो वन माइनस वन ये ज़ीरो मिलेगा। आयोटा प्लस आयोटा यानी कि टू टाइम्स आयोटा, यहाँ पर हमें मिलेगा iota plus iota two iota, और ये हमें मिलेगा iota square minus one, one minus one, तो zero two times iota two times iota zero. आप यहाँ पर देख सकते हैं ये आइडेंटिटी के बराबर नहीं है, ऑप्शन डी भी आपका फॉल्स हो जाएगा। अब हम देखते हैं कि ए और ए स्टार को आपस में मल्टीप्लाई कराने से क्या मिलता है, वन आयोटा आयोटा वन, ये मेरा ए और ए स्टार है, one minus iota minus iota one, first row first column, तो यहाँ से हमें मिलेगा टू आयोटा ज़ीरो ज़ीरो टू, तो ये हमें मिलता है टू टाइम्स आइडेंटिटी, यानी कि आइडेंटिटी नहीं मिलता है। अगर हमें ए और A star equals to identity मिलता तो हम कह देते कि A star equals to A inverse, जबकि ऐसा नहीं हुआ है। ऑप्शन ए भी हमारा रॉन्ग हो जाता है, तो करेक्ट ऑप्शन आपका क्या होगा, बी होगा। आप इसको जस्टिफाई भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप एक चीज़ और याद रखेंगे, अगर A equals to A star होता है तो इसको self adjoint बोलते हैं, self adjoint matrix, और अगर A A star equals to A star A होता है तो इसको normal matrix बोलते हैं।